नमस्कार। क्या आपको भी कोई बातों बातों में पागल बना के चला जाता है? क्या आप भी इस दुनिया में एक कमजोर व्यक्ति साबित हो रहे हो? आप इमोशनली रूप से, आप मेंटली रूप से, आपको लगता है कि यार मैं वीक हूं यार, हर कोई मुझे बेवकूफ बना के चला जाता है, हर कोई मुझे स्टूपिड बना के चला जाता है। एक बात ध्यान रखना, आज की दुनिया कमजोरों की दुनिया नहीं है। अगर आप इन प्रेजेंट टाइम में कमजोर रहोगे ना तो हर कोई आपका इस्तेमाल करेगा, हर कोई आपको बेवकूफ बना देगा, हर कोई आपसे काम निकलवा देगा और हर कोई आपसे काम निकलवा के आपको छोड़ देगा, अनाथ छोड़ देगा। उनका स्वार्थ पूरा हुआ और आपको छोड़ देंगे। तो आखिर अपने आप को मजबूत कैसे बनाए, कैसे हाउ अपने आप को ऐसे बनाए कि कोई भी लोग, दूसरे लोग आपको बेवकूफ बना के अपना काम नहीं निकला सके, ऐसा कैसे बनाए? आप इतने भावात्मक इमोशनली कमजोर क्यों हो? इस दुनिया में आपको इमोशनली कमजोर नहीं रहना है। अगर रहे तो समझ लेना कि आपका नुकसान है। तो अब रही बात यह है कि सर हम बहुत से पूछते हैं कि सर हम वाकई में मेंटली मजबूत कैसे बने, इमोशनली भावात्मक रूप से मजबूत कैसे बने कि ताकि कोई दूसरे लोग हमको बेवकूफ़ ना बना सके। तो एक बात ध्यान रखना, सबसे पहले तो इमोशनली मजबूत बनना। आज की दुनिया क्या करती है पता है आपको? देखती है कि यार ये आदमी यार इमोशनली ब्लैकमेल हो सकता है। नंबर वन बात बता रहा हूं मैं आपको, कमजोरी की निशानी की नंबर वन बात। दुनिया देखती है कि यार ये इमोशनली ब्लैकमेल हो सकता है, बस चुटकियों में आपको लोग क्या करेंगे, बात बात में कुछ भी काम होगा आपके पास आएंगे, आपको इमोशनली ब्लैकमेल करेंगे। और आप क्या होते हो, आप भावात्मक रूप से, आप इमोशनली रूप से, आप एक काइंडनेस अपने मन में रखते हो, आप अपने मन में दयालुता रखते हो, आ, आप फट तुरंत आप पिघल जाते हो, आप इमोशनली रूप से कमजोर हो जाते हो और सामने वाला का काम कर देते हो। और इन नेक्स्ट टाइम जब आपके कोई काम पड़ता है सामने वाले से जिसका आपने काम किया है, तो वो क्या करेगा, अरे यार अभी टाइम नहीं है यार, अरे मैं बाद में कर लूंगा तुम्हारा काम यार, अरे मैं आ जाऊंगा यार, ऐसे करके आपका काम टाल देता है।
वो आपका काम करेगा नहीं, दोबारा वो आपके पास आ जाएगा काम करने के लिए। आपको पता है कि यार उसने मेरे को काम नहीं किया, दोबारा वापस वो आपके पास आएगा। एक बार तो आप मना करोगे नहीं यार ऐसे मैं तुम्हारा काम नहीं करूंगा, मेरा तो वो काम किया ही नहीं, आप मना करो, लेकिन वापस अगेन वो आपको इमोशनली ब्लैकमेल करेगा। अरे यार एक बार तो कर दो यार, मेरा वो काम बिगड़ रहा है, प्लीज यार एक बार कर दो यार, एक बार कर दो। आप वापस वो काम कर दोगे। क्यों? क्योंकि आप इमोशनली ब्लैकमेल होते हो। अगर आपको स्ट्रांग बनना है, आपको मेंटली स्ट्रांग बनना है, मजबूत बनना है, तो सबसे पहले इमोशनली भावना अपने मन से निकाल देना, इमोशनल ब्लैकमेल मत होना, अपने विवेक से काम लेना। किसी के दूसरे के कहने से अरे नहीं यार तुझे वो काम करना चाहिए यार, वो वर्क तेरे लिए बेटर रहेगा। जब दस जने तेरे को लोग तेरे को वो काम कह देते हैं तो आप क्या करते हो, वो काम कर लगते हो। नो नेवर। सुनना सबकी, करना अपने मन की, विवेक से काम लेना। आप कुछ भी काम स्टार्ट कर रहे हो ना, तो अपना दिमाग, अपना विवेक लगाना। किसी काम करने से पहले दिल से वो काम मत करना, दिमाग लगाना कि उसमें क्या अच्छाई है और क्या बुराई है। लोग आपको राय दे देंगे, लेकिन आपको बिजनेस में जब लॉस होगा ना, उस वक्त वो आपके भागीदार बनने नहीं आएंगे। हां, इसका उल्टा, जैसे आपने सक्सेस पाई, you got success in your life, then they will come with you. आपके पास में वो आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि आप सक्सेस हो गए। हां, असफलता में आपका साथ छोड़ देंगे। असफलता में आप कहते हैं ना, असफलता अनाथ होती है। इसलिए ध्यान रखना, कुछ भी आप जीवन में कुछ भी करो, अपना कोई सा भी डिसीजन हो, चाहे अपने फैमिली के लिए हो, चाहे आपके रिलेटिव्स के लिए हो, चाहे आपकी सोसाइटी के लिए हो, चाहे आपके बिजनेस के लिए हो, इन एवरी कंडीशन कोई सा भी डिसीजन हो, दूसरों के एडवाइस पर अपना डिसीजन मत लेना, अपना विवेक काम में लेना। थर्ड, मजबूत लोग क्या करते हैं, वो अफसोस करने में वक्त जाया नहीं करते हैं। कोई भी काम किया, उनसे गलती हो गई, ठीक है गलती हो गई, वो दोबारा आगे बढ़ते हैं। यूं नहीं कि उस गलती को लेकर बैठे रहते हैं, बस अफसोस व्यक्त करते हैं, यार मैंने ऐसा क्यों किया, यार मैं ऐसा नहीं करता तो ऐसा नहीं होता, आखिर मैंने ऐसा क्यों किया, बार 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 उस बात को लेकर रोते रहते हैं, रोते रहते हैं, ऐसे ही करते रहते हैं। मजबूत लोग ऐसा नहीं करते हैं, वो स्ट्रांगली होते हैं, मेंटली होते हैं। हाँ ठीक है, उन्होंने मिस्टेक कर ली है, लेकिन वो क्या करते हैं, वो टेक केयर करते हैं। इन फ्यूचर में वो कहते हैं कि इस फॉल्ट को, इस मिस्टेक को हम रिपीट नहीं करेंगे। हाँ मिस्टेक हो गई है तो मजबूत लोग अफसोस करने में अपना समय जाया नहीं करते हैं। इसलिए आप भी कुछ भी गलती हो जाए उसमें, हाँ उस गलती से सीख लेना और दोबारा उस गलती को मत करना, लेकिन अपना वक्त वेस्ट मत करना बार बार उस बात को लेकर।
फोर्थ, मजबूत लोग क्या करते हैं? दूसरों की कामयाबी से जलते नहीं हैं। मजबूत लोग दूसरों की कामयाबी में, दूसरों की कामयाबी में साथ रहकर जश्न मनाते हैं। कमजोर लोग क्या करते हैं? कमजोर लोग अरे यार वो खुश हुआ, वो उसको बहुत कामयाबी मिली यार, फिर अंदर ही अंदर जलते रहते हैं, बस अपने आप को दुखी करते रहते हैं, आखिर मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, आखिर मैंने सफलता क्यों नहीं पाई, आखिर मेरे पास ऐसा क्यों कुछ क्यों नहीं है, बस मन ही मन चलते रहते हैं। मजबूत लोग ऐसा नहीं करते, दूसरों की कामयाबी से सीखते हैं, दूसरों की कामयाबी से खुश होते हैं और उनकी प्रशंसा करते हैं, उनको कहते हैं कि आपने अपनी लाइफ में अच्छा किया। मजबूत लोग जोखिम होने के बाद में भी आगे बढ़ते हैं। वो कुछ भी कार्य करते हैं ना तो उन्हें लगता है कि यार इस काम में जोखिम है यार, लेकिन इन फ्यूचर में हमें सफलता मिल सकती है, फिर भी वो आगे बढ़ते हैं। मजबूत लोग जोखिम, एक रिस्क लेना पसंद करते हैं किसी भी काम में। इसलिए आपको भी थोड़ा स्ट्रोंगनेस बनना है तो कोई सा भी काम हो, हर जीवन में एक बात ध्यान रखना, मैं एक बात जरूर कहूंगा, आप कोई सा भी काम कर लो, इस संसार में ऐसा कोई कार्य नहीं है जिसमें रिस्क नहीं है। हां, किसी में रिस्क थोड़ी है, किसी में रिस्क बिग है, लेकिन रिस्क जरूर है। आपको कुछ करने के लिए जोखिम तो उठाना पड़ेगा, बिना जोखिम तो आप कुछ नहीं कर पाओगे आपकी लाइफ में। इस डेफिनेटली मैं दावे के साथ, मैं श्योरिटी के साथ में कह सकता हूं कि बिना जोखिम आप इस लाइफ में you can't do nothing.